इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे हम अपने बनाए हुए यूट्यूब चैनल को डिलीट कर सकते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपने यूट्यूब स्टूडियो में जाना है YouTube Studio में जाने के बाद left side में नीचे एक settings का option है Settings में जाने के बाद आपको channels में जाना है उसके बाद advanced settings उसमें जाने के बाद remove YouTube content Remove YouTube content पर click करने के बाद ये Google की ID login करने का एक page open होगा उस पर आपको अपने Gmail ID का password डालना है और next कर देना है next करने के बाद फिर ये window open होगी इसमें लिखा हुआ है कि I want to hide my content या फिर I want to permanently delete my content इस पर click करने के बाद ये drop down menu खुलेगी इसके बाद 2 option दिखते हैं और दोनों पर click कर देना उसके बाद delete my content delete my content पर click करने के बाद ये नई window pop up होगी उसमें हमें अपने channel का नाम दोबारा से डाल देना है channel का नाम डालने के बाद delete my content पर click करने के बाद ये window open होगी जिसमें लिखा हुआ है कि your content is in process of being permanently deleted usually this takes a few minutes but can take up to a couple of days if you have a lot of content पर इसमें कोई content नी था ना ये कोई video डाली थी तो अब ये थोड़ी देर में हमारा channel delete हो जाएगा उमीद करता हूँ आप ये सीख पाए होंगे कि कैसे हम अपने YouTube channel को delete कर सकते हैं चाहे कोई भी मजबूर video delete करने के लिए तो अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर सकते हो और ऐसी ऐसी YouTube से रिलेटिड और self growth से रिलेटिड या फिर investment से रिलेटिड मैं वीडियो लेके आता रहूँगा तो उसके लिए channel को subscribe कर सकते हो